एक और बड़ी खबर आ रही है यूकरेन के सुमी में रूस ने एर स्ट्राइक की है और सुमी के रिहाईशी आलागों में रूस की बंबारी हुई है और एर स्ट्राइक के बाद ये इमारते तबाह कर दी गई है तो रूस की ओर से बताया जा रहा है अब सुमी में अटैक हो रहा है ये बात तो समझ में निया रहे मनिश आपके पास कोई इंफॉर्मेशन है क्योंकि वहाँ पर तो सीजफायर लागू होना ऐसे में हम कहा रहे हैं कि एर स्ट्राइक हुआ ये रात को हुई थी ये रात को हुई थी और ये पोस्ट एफेक्ट है करीबन नौ के लगब दूर की बात कर रहे थे उस एरिया को टागेट किया गया रशियन के हवाले से ये खबर आ रही है कि दरसल यहां पे करीबर आधी रात तीन से चार बजे के बीच इस समय लगातार फाइरिंग की गई बॉंबिंग की गई और हम आपको ये बिता दे कि सुमी हमारा मैटर इसलिए भी है क्योंकि यहां से महस दो किलोमेटर की दूरी पर वो हॉस्टल्स है यह आउटर स्कुर्ट नहीं है बलकि सिविल एरिया वो उनिवर्स्टी के पास का एरिया है जहां पर नुकसान हुआ है नुकसान की तस्वीर आपको दिखाई दे रही है और यह हेवी डेम इसलिए लागू हो गया लेकि उसके बाव जूद भी तस्वीर बदलती हुई नहीं दिखाई देती है तो किस तरह का हमला रहा होगार क्या वज़े रही होगी देखिए जो मेरा इस पे सोच वचार इस प्रकार है देखिए यह जो डेमेज है ना यह अब को जादा ही होने लगा है क्योंकि देखे एक प्रोफेशनल आर्मी यह सिविल रियाशी आलाकों को बिल्कुल फ्लैटन करना यह तो बिल्कुल सेकंड वर्ल वार में जो हुआ था वो हो रहा है यह मेरे को अभी याद नहीं आता है कि पिछले कितने सालों में ऐसी हमने देखा होगा ठीक है डामेज होते हैं लेकिन यह तो बिल्कुल फ्लैटन के जा रहे हैं और हर गाउं में हर शेयर में इतना रिजिस्टन मुव्मेंट नहीं है युक्रेन की सेना लगाता रूसी सेना को मूँ तोड जवाब दे रही है तीन तस्वीरें आपके स्क्रीन पर वसल कीव में मिसाइल से हमला उसके बाद रूसी काफले पर अटेक और बक्तरबंद गाडियां तबा अमित के पास एक बड़ी खबर है और आपको बताने एक और बड़ी खबर आ रही है खारकीव से जहां पर पूरी रात बंबारी की गई है जिसकी थोड़ी देर पहले में हमने आपको तस्वीरे दिखाए थी उसके बाद आप देखिए कि हाई राइस बिल्डिंग है कॉम्पलेक्स है जहां पर आग लगी हुई है और यहां पर जो फायर फाइटर्स है वो अपने लैडर्स के साथ पहुंचे है और यहां पर आग को बुझाने की कोशिश की जाई है लेकिन देखिए इस तस्वीर में भी एक बहुती बड़ा विरोधा बास यह आता है कि एक शैर पर लगातार बॉमिंग हो रही है लेकिन वहाँ पर फायर विगेट काम कर रहा है वहाँ पर एम्बुलेंस काम कर रही है वहाँ पर जो आपकी जो सिविल सर्विसेज है वो काम कर रही है तो यह अपने आपने बहुत बड़ा सवाल है जो समझ में नहीं आता है हमें ऐसा क्यों हो रहा है सार आपके आंसर हम चाहेंगे साथ में हमारे सार कलें टिकू भी जुड़ गया है कलें टिकू आप भी बताइएगा देखे जो तस्वीरें अभी आप दिखा रहे थे और जो शहर की तक्रीबन तक्रीबन काफी बरबादी हो चुकी है यह यह तस्वीरें एलपो शहर की थी सीरिया के अंदर तो पहले पहले तो यह तस्वीरें नहीं आ रहे थी क्योंकि मुझे लगता था रश्या जो है बड़ा फाइर पावर इस्तिबाल नहीं कर रहा है स्टीज को बरबाद करने के लिए लेकिन जो विशे आपने उठाया यह भी एक सोच उचार करने की बात है कि सिविलियन कैजूल्टीज कहीं दिखाई नहीं दे रही है और दूसरा अभी तक जो गावरनन्स है वहां पर वो सिस्टम शायद चल रहा है क्योंकि फाइर ब्रिगेड काम कर रहा है तो मुझे लगता है या तो यह आइसलेटिड पिक्चर से किसी शहरी इलाके में ऐसी तबाही हुई है या या तो मिसाइल से ऐसे ठिकाने पर हमला किया गया है जहां पर कोई मिलिटरी बेस थी या गैरिजन था या उनके कुछ एसे थे उनको डिस्ट्रॉई किया गया है ज जो पेशेंस वो भी लूस करता है सर आप इस पर कुछ जोड़ना चाहिए कैसे बाकी जो हम देख रहे हैं सिविल जो वहां पर हम देखते हैं अमेनेटी वह कैसे अभी इंटक्ट है ऐसे शहरों में खासता और पर खार की अपर तो इतनी बॉमिंग हो रही है देखिए यह उड़ता है कि यह लड़ाई आगे कैसे चलती रहेगी क्योंकि अगर यही इतना अच्छा कॉडिनेशन और दूसरा एक और कॉडिनेशन आप देखिए इन्फरमेशन वारफेर जरूर है लेकिन कितनी जली वो प्रोसेस होके हर लेवल तक जा रहा है दूसरे देशों मे भी आ रहा है तो यह भी दो बहुत क्रेडिडेबल चीजी है कि उनका जो कमांड कंट्रोल स्ट्रक्चर है मेरे कहाल यह ब्रेन उनका बहुत अच्छा काम कर रहा है कि तुरंत अक्शन हो रहा है इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस गूगल प्ले स्टोर या अप स्टोर पर